Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको प्री के लिए बताया था कि कैसे आप कर सकते हो, तो इस वीडियो में मैं कंप्लीट मेंस के बारे में बात करूंगी, बिकॉज प्री एक जस्ट क्वालिफाइंग स्टेज है, इसलिए प्री के साथ ज़रूरी है कि हम मेंस को भी प्रायोरिटी में रखें, बिकॉज फाइनल सिलेक्शन इसी से होगा। सो, सबसे पहले जो मेन क्वेश्चन हर कोई पूछता है, मुझसे भी आपने बहुत बार पूछा है कि मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट कैसे करें। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, एक मेमोरी बेस्ड पेपर देना है मेंस का। इससे ये बेनिफिट होगा कि आपको पता चलेगा कि आप आज कहाँ स्टैंड कर रहे हो और आपको किस सेक्शन में ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। दूसरा, आपको समझ आएगा एग्ज़ाम का लेवल, बिकॉज एक राइट डायरेक्शन में प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है। इससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि कितने हाई लेवल तक के क्वेश्चन एंड किस किस टाइप के क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं। जब आप उस पेपर को खुद से एनालाइज करोगे तो आपको खुद ही क्लियर होने लगेगा कि आपको किस सीक्वेंस में अपनी प्रिपरेशन करनी है। ये रहेगा हमारा फर्स्ट स्टेप। इसके बाद नेक्स्ट मैं सभी सेक्शन को सेपरेटली डिस्कस करूंगी एंड प्रिपरेशन के लिए सोर्स भी आपके साथ शेयर करूंगी। फर्स्ट सेक्शन है क्वांट, जो मेंस में data interpretation and data analysis के नाम से होता है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन मिलेंगे डीआई एंड अर्थमेटिक के। मेंस में अर्थमेटिक बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। प्री तक हम इससे बच सकते हैं, बट यहाँ इसके बिना कुछ नहीं हो पाएगा। तो अर्थमेटिक पे जो क्वेश्चन होते हैं वो मोस्टली बेसिक कंसेप्ट पे बेस्ड होते हैं, वेरिएबल बेस्ड भी होते हैं, तो उनको आप कर लोगे अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियरिटी है, क्योंकि यहाँ प्री के जैसे फिक्स टाइप नहीं होती कि बस दो से चार टाइप कर ली तो हो जाएगा। यहाँ आपकी अंडरस्टैंडिंग मैटर करती है, टाइम भी काफ़ी होता है, तो पेपर की दो ही मेन डिमांड होती है। फर्स्ट, आपको चूज़ करना आना चाहिए। दूसरा ये कि आप टाइम चाहे दस मिनट दे दो क्वेश्चन को, बट वो उतने टाइम में आपसे हो जाना चाहिए, क्योंकि हमें मेंस में सब कुछ नहीं करना होता एज लाइक प्री। अर्थमेटिक के भी मेनली सभी चैप्टर यहाँ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि अर्थमेटिक बेस्ड डीआई आपको मिलेगी, डाटा सफिशिएंसी में भी आपको अर्थमेटिक मिलेगा, क्वांटिटी कंपैरिजन में भी अर्थमेटिक मिलेगा, जो वेरिएबल वाले क्वेश्चन होते हैं जिसमें ब्लैंक दिए होते हैं वो भी अर्थमेटिक बेस्ड होंगे। तो आप देख सकते हो कि पूरे पेपर में अर्थमेटिक ही है। अब ये तो मैंने बता दिया कि कैसा पेपर रहता है। अब आता है कि प्रिपरेशन कहाँ से करें, सोर्सेज क्या रखें। तो मेंस लेवल डीआई को कैसे अप्रोच करते हैं, इसके लिए आप हर्षल अग्रवाल सर की 365 डीआई के नाम से प्लेलिस्ट है वो कर सकते हो। एंड अर्थमेटिक के अगर आपके बेसिक कंसेप्ट सही हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप मॉक टेस्ट से प्रैक्टिस करो, बिकॉज मॉक से बेस्ट कुछ नहीं है मेंस के लिए।
एंड मॉक्स भी आपको अच्छे क्वालिटी के लगाने हैं। जैसे मैं अगर आपको सजेस्ट करूँ तो आप स्मार्ट कीड़ा के मॉक लगा सकते हो, क्योंकि इनका कंटेंट काफ़ी अच्छा रहता है प्री एंड मेंस दोनों के लिए। तो आप डेली में यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो। इनके टॉपिक टेस्ट भी काफ़ी अच्छे होते हैं, तो अगर आपको स्पेसिफिकली किसी टॉपिक में प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ से टॉपिक टेस्ट भी प्रैक्टिस कर सकते हो। एंड गाइस, मेंस के लिए हमें अच्छे प्लेटफॉर्म से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ हम एग्जाम लेवल क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। आपको स्टार्टिंग में लगेगा कि इनके मॉक्स तो बहुत टफ हैं, मार्क्स नहीं आ रहे, बट आपको धीरे धीरे समझ आ जाएगा कि ये जो टफ मॉक्स हैं यहीं से हमारी बेस्ट प्रिपरेशन होती है एंड हम एग्जाम के लिए रेडी होते हैं। तो स्मार्ट कीड़ा टेस्ट सीरीज़ का बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे चेक कर सकते हो। अब है रीजनिंग, तो इसमें मेनली तीन पार्ट्स रहते हैं, puzzle, miscellaneous and logical reasoning. तो पजल के लिए आप अंकुश लांबा सर या फिर पुनीत शर्मा सर इनसे कर सकते हो। यूट्यूब पे भी काफ़ी सारी फ्री क्लासेस मिल जाएंगी, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। मिसलेनियस पार्ट पे आपको ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि ये सेक्शन मेंस में स्कोरिंग रहेगा, क्योंकि पजल्स बहुत बार नहीं बनती या फिर काफ़ी लेंदी आ जाती है। तो उस टाइम मिसलेनियस पार्ट जिसमें कौन कौन से टॉपिक रहते हैं, जैसे coding decoding, input output, coded syllogism, coded direction, data sufficiency, ये सब टॉपिक्स होते हैं। तो ये हमारे लिए सेवियर होंगे। अगर ये आपका अच्छा है तो आप एटलीस्ट यहाँ से स्कोर कर पाओगे। तो इसके लिए आप पुनीत सर की काफ़ी सारी फ्री सीरीज़ है यूट्यूब पे, वहाँ से कर सकते हो, या फिर एक चैनल है विर्चुअस करके, उनकी एम थ्री सीरीज़ है, वहाँ से कर लेना। अगर आप इतना भी कर लोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा ये वाला पार्ट आपका। उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग, इसके लिए पहले आप हर्षल सर की मैराथन क्लास करो। एक या एक से दो टीचर और हैं जिनकी मैराथन क्लासेस हैं लॉजिकल रीजनिंग पे, तो उनकी क्लासेस भी आप देख सकते हो। तो वहाँ से आप एक बार समझ लेना कि डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को कैसे करते हैं। जैसे इसमें स्टेटमेंट अजम्पशन होती है, कंक्लूजन होता है, इन्फरेंस होता है, तो इन सब को करने का वे अलग-अलग होता है। तो वीडियो से आपको डिफरेंस समझ आ जाएगा। उसके बाद आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। इसके लिए बहुत सारी पीडीएफ आपको मिल जाती है, काफ़ी सारी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में भी है, आप वहाँ से भी कर सकते हो। तो रीजनिंग का कंक्लूजन यही है कि आपको पहले मिसलेनियस पार्ट पे फोकस करके इसको स्ट्रॉन्ग करना है। उसके बाद आप टफ पजल्स की प्रैक्टिस कर सकते हो, साथ में लॉजिकल रीजनिंग की भी प्रैक्टिस कर सकते हो। बट सबसे पहले आपको मिसलेनियस पार्ट को अच्छा करना है, ताकि अगर एग्जाम में कोई भी वर्स्ट सिचुएशन होती है तो ये पार्ट आपका अच्छा हो तो आप यहाँ से स्कोर कर पाओ। तो अब है इंग्लिश, इसके लिए आपको मेन फोकस करना है रीडिंग पे, क्योंकि मेंस का पेपर कॉम्प्रहेंसिव रहता है, जहां आपको रीडिंग स्किल मेनली हेल्प करेंगी अंडरस्टैंडिंग में। क्योंकि जैसे आरसी होता है तो दो आरसी मिलते ही हैं, तो वहाँ क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं पूछे जाते। जैसे प्री में होता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन होता है, हम आरसी को पढ़ते हैं और उसी के अंदर ही हमें डायरेक्ट लाइन मिल जाती है, वहाँ से हम आंसर कर देते हैं।
यहाँ पे जब आप मेंस का आरसी वगैरह सोल्व करोगे तो आपको समझना पड़ता है, एलिमिनेशन करना पड़ता है। तो ये सब तभी पॉसिबल होता है जब आपको समझ आएगा कि आरसी में क्या बताया गया है। दूसरा है सेक्शनल टेस्ट या फिर मॉक टेस्ट। इंग्लिश के लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की नीड नहीं है, बस इतना भी आप कर लेते हो तो एनफ होगा। आप बस रीडिंग करो और सेक्शनल एंड मॉक टेस्ट के थ्रू प्रैक्टिस करो। एंड जब आप मॉक टेस्ट देते हो या फिर सेक्शनल टेस्ट देते हो तो सिर्फ देना नहीं है, उसके बाद उसको अच्छे से एनालाइज करना है, आपकी जो मिस्टेक्स रही है उसको एनालाइज करना है। इस तरह से आप एनालिसिस पे अगर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करोगे तो आपका इंग्लिश जो है वो बहुत इम्प्रूव हो जाएगा। नेक्स्ट है जीए एंड डिस्क्रिप्टिव, इन दोनों को कैसे करना है। मैंने पिछली बार IBPS PO Mains दिया था तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ सब कुछ बताऊंगी कि आपको इन दोनों सेक्शंस को कैसे करना है। बट ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी बिकॉज मुझे डिस्क्रिप्टिव को अच्छे से एक्सप्लेन करके बताना है, तो उसके लिए ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इन पे आपको जल्दी ही वीडियो मिल जाएगी। तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिली होगी। तो जो लोग SBI PO target कर रहे हैं वो प्री के साथ साथ मेंस की भी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, बिकॉज प्री के बाद बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा। यही टाइम है जिसमें आप मेंस पार्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। So if you like my video then please hit the like button, and if you are new on my channel then please do subscribe to my channel. I will see you in the next video. Till then take care, bye.